साथियों, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल एक बयान दिया। उनके हिसाब से फिर से एक बार जरूरत है बिहार में घर घर जाकर एक गणना करने की, एक सर्वे करने की। वह तकरीबन वैसा ही होगा जैसे जातीय गणना के दौरान हुआ था। निश्चित रूप से वह एक राजनीतिक काम था और जिसके बाद से रिजर्वेशन की संख्या प्रतिशत बढ़ा दी गई थी। खैर, इस बार जो गणना होगी वह बिहार में चल रहे शराबबंदी के ऊपर था। कितने प्रतिशत लोग इसके समर्थक हैं, किसके विरोधी हैं। क्योंकि इस शराबबंदी का विरोध होता रहा है बिहार में भी और गुजरात में भी। बिहार में भाजपा कहती है कि इस बंदी को खत्म किया जाए, जिसके कारण अब अपराध बढ़ रहा है। केवल भाजपा ही नहीं, अन्य दल भी इसमें कह रहे हैं। इस पे मैं बाद में आऊंगा। वैसे गुजरात में हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में मसला है 2015 से ही कि यह शराबबंदी है वह गलत है गुजरात में। गुजरात में भाजपा कुछ नहीं बोल रही है। यदि पूछा जाए सीधे सीधे तो कहेंगे दोनों की स्थिति में अंतर है, जरूर ऐसा कहेंगे। देश के कुछ अन्य राज्यों में भी शराबबंदी है, उस पर हम बाद में आएंगे। लेकिन इन कुछ आंकड़ों और घटनाओं के पहले मैं रूस की बात करता हूं। 1917 जब बोल्शेविक पार्टी सत्ता में आई थी, आते ही उसने दो डिक्री जारी किए थे लेनिन के द्वारा। पहला था शराबबंदी को खत्म करना और दूसरा औरतों के पक्ष में था कि यदि वह तलाक चाहती है अपने पति से तो अपने अपने निकटतम जो भी वहां के रजिस्ट्रार हैं या डिस्ट्रिक्ट हेड है वहां जाकर लिख कर दे दें और तलाक को मान्यता मिल जाएगी। काफ़ी हंगामा हुआ था दोनों पे। खैर, दूसरे पे हम बात नहीं करेंगे। जहां तक शराबबंदी की बात थी, तीन दिन तक जो भी बुटलेगिंग था, छुप छुप के शराब बनाना पुलिस के मदद से, पुलिस का छापा मारना, पैसे वसूलना वगैरह वगैरह, वो सब खत्म। और जनता, मजदूर काफ़ी मात्रा में शराब पी के तीन दिन तक ऐसा लगा कि रूस तकरीबन आधा सो रहा है। उसके बाद से जनता धीमे धीमे जगी कि नहीं, हमें समाजवादी संरचना करना है, जहां बेरोजगारी वगैरह थी वो खत्म होना है और एक नए समाज की तरफ बढ़ना है। और बाद में कानूनन भी इस पे कुछ हद तक कंट्रोल लाया गया। खैर, हम आगे बढ़ते हैं। गुजरात में शराबबंदी के बाद से 2018 से केस चल रहा है, 15 नहीं 2018 से, जो तकरीबन पांच वर्ष हो गया है और तारीख पे तारीख आ रहा है। न्यायालय के कहने से कि जल्दी जल्दी सुनवाई की जाए, गुजरात सरकार इसके पक्ष में नहीं है। हालांकि हम सबको मालूम है कि गुजरात में बुटलेगिंग यानी अवैध शराब का काम बहुत तेजी से चल रहा है। वो अपने आप में एक व्यापार है और बड़े व्यापारियों को जबरदस्त मुनाफा है। <laughs> ऐसे सामान्य तौर पर यदि एक बोतल जहां सौ होता है वो एक सौ अस्सी दो सौ में बिक रहा है। पुलिस की भी इसमें पूरी भागीदारी, बिहार में वही स्थिति है, महाराष्ट्र में वही है या अन्य जगहों में वही है।
यह पाखंड है। या तो सीधे के सीधे सरकार उसके ऊपर टैक्स लगा के अपना आमदनी बढ़ाती है, या छुप छुपा के वह आमदनी बढ़ाती है अपने पूंजीपति वित्तपतियों द्वारा, या बड़े बड़े जो सेठ साहूकार हैं। तथाकथित रूप से समाज विरोधी तत्व हैं, लेकिन बड़े ही शक्तिशाली हैं। धार्मिक नेता हैं, सांस्कृतिक नेता हैं, सबकी आपस में मिली भगत होती है। न्यायालय से भी इनकी आपस में गठबंधन है, मीडिया भी इनके साथ है। बिहार में शराबबंदी के खिलाफ भाजपा और कई अन्य दल भी हैं, जबकि गुजरात में भाजपा गुजरात में जो शराबबंदी है उसके पक्ष में है। यह पाखंड नहीं तो और क्या है। और हम जनता एक दूसरे के पीछे फंसे रहते हैं, यह सोचने की भी कोशिश नहीं करते हैं कि हो क्या रहा है। एक उदाहरण देता हूं, मैंने पढ़ाई है, मेरी अपनी नहीं है, कि यदि एक पत्रकार, एक मीडिया आपको यह कहता है कि आपके जगह में जबरदस्त बारिश हो रही है, दूसरा कहता है कि नहीं बारिश नहीं हो रही है, तो हम दोनों को डालेंगे खबर में, अपने विश्लेषण में दोनों के बारे में बातें करेंगे, कौन बढ़िया कौन सही कर रहा है। तो इस पर जिसने कहा है वो कहता है कि मूर्ख जरा उठो, खिड़की दरवाजा खोलो, बाहर देखो बारिश हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्या हम अपने दिमाग में यदि कुछ बचा हुआ तो उसका इस्तेमाल नहीं करें? बिहार के नीतीश कुमार ने यह भी कहा, मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि शराबबंदी को हटाने नहीं जा रहे हैं। निन्यानवे प्रतिशत औरतें और अंठानवे प्रतिशत पुरुष इसके पक्ष में हैं, शराबबंदी के पक्ष में। तो फिर यह गणना या सर्वे क्यों? क्या फिर सरकारी तंत्र लगाएंगे उसमें? यानी राजनीतिक आधार है इस काम के लिए जो 2016 से चला आ रहा है, उसको फिर से वो प्रोहिबिशन के रूप में लाना चाहते हैं। और यह भी कहते हैं कि केवल धनी वर्ग ही इससे फायदे में है। इस पर मैं यह भी बताऊं, लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहूंगा कि जीतन राम मांझी जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री भी थे, वह कहते हैं कि इससे दलितों के ऊपर काफी प्रहार पड़ा है शराबबंदी से। साढ़े तीन लाख मजदूर जो कि दलितों से आते हैं वह जेल तक जा चुके हैं, उनके काम खत्म हो रखे हैं। और इससे जो भारी संख्या में लोग मरे भी हैं शराबबंदी के कारण, छुप के करने से, जहरीले शराब के व्यापार होने से, उसमें अधिकांशतः दलित हैं। हालांकि नीतीश कुमार कहते हैं कि एक दशमलव आठ करोड़ यानी तकरीबन पौने दो करोड़ से अधिक लोगों ने शराब छोड़ दी है, पता नहीं।
जो मांझी कह रहे हैं उसमें सच्चाई है। शराबबंदी को दो नजरिए से देखें, वो जो कि बहुत पैसे वाले हैं, इन लोगों को परमिट भी मिलता है, चाहे गुजरात हो चाहे बिहार हो, कहीं पे हो, ये शराब खरीद के ला सकते हैं और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खासकर पार्टियों के लिए भी परमिट मिलता है, फौजियों के लिए भी परमिट है, जहां वो रहते हैं उनके लिए मिलता है। बड़े बड़े पुलिस प्रशासन और ये राजनीतिक दल वो खुलेआम उसका इस्तेमाल करते हैं, उस पर रोक हो ना हो कोई महत्वपूर्ण नहीं है। जहां तक गरीबों की बात है, मांझी कहते हैं कि यदि वह थका मांझा आता है, सारे दिन काम मिला ना मिला, बुरे हालत में है, यदि दो घूंट लगा लेता है, आप उसको पकड़ के अंदर डाल देते हैं, चाहे वो महुआ हो, महुआ से बना शराब हो, झारखंड से सटे इलाकों में झारखंड में आपको मिलेगा या बिहार में भी मिलेगा, देशी शराब भी हो जो घरों में बनता है। ये बेचारों के पास दूसरा उपाय क्या है फिर जीने के लिए? सही है कि औरतें इसे पसंद नहीं करती, कितना भी थके हो, कितना भी बुरे हालत में हो, लेकिन क्या ये अच्छा नहीं होता कि जिस मजबूरी के कारण शराब पीते हैं गरीब जनता, मजदूर, मेहनत का आवाम, छोटे मोटे किसान, छोटे व्यापारी, उस आधार को हम खत्म करें, यानी बेरोजगारी खत्म हो, अशिक्षा और अज्ञानता खत्म हो, एक सही वैज्ञानिक शिक्षा देकर शत प्रतिशत बच्चों को और बड़ों को देकर, स्वास्थ्य व्यवस्था सही ढंग से हो पूरे देश में, जितने भी मीडिया है, जितने भी प्रचार तंत्र हैं, वह धार्मिक अंधापन और जातीय विद्वेष ना बढ़ाएं, द्वेष ना बढ़ाएं, आधार बदल दे जिसके कारण मजबूरी में हम इस तरह की जिंदगी जी रहे हैं, जहां आपस में एक दूसरे को लड़ रहे हैं, कलह का भरमार है, घृणा का जबरदस्त व्यापार चल रहा है, उसके हम आधार को बदल दे तो क्या शराब पीना अपने आप कम नहीं हो जाएगा? और आधार बदल दे जिसमें सरकार केवल शराब छोड़ दे, गुटखा, कई बार मैंने उसकी चर्चाएं भी की हैं, लिखा भी है कि गुटखा खाने से, खैनी खाने से जो कैंसर हो रहा है, 20 लाख से अधिक लोग हर वर्ष मुंह के कैंसर से पीड़ित होते हैं, पता नहीं कितने मरते हैं कितने बचते हैं। लेकिन सरकार को रेवेन्यू चाहिए, सरकार को आमदनी चाहिए, और वह जनता के मरते हुए जनता के ऊपर से उनको नरक में ठेल कर हमसे पैसे कमा रही है। क्यों ना हम मिलकर इस तरह की सत्ता बनाए जाए जहां से वह भौतिक आधार खत्म हो, जिसके कारण हम शराब पीते हैं, खैनी गुटखा खाते हैं, अंधविश्वास में जीते हैं, एक दूसरे के प्रति घृणा करते हैं, जातीय धार्मिक देशवाद के ऊपर लड़ते हैं। क्यों ना हम ऐसे जीवन जिए जो विज्ञान और एक तार्किक आधार पे हो। और ये ऐसे मूर्ख, महामूर्ख, बड़े बड़े पूंजीपतियों के चमचे दलाल हमें सिखाने हमें करना है क्या और नहीं करना, और हमें हमारे ही मालिक बन बैठे हैं। जवाब दे साथियों।